Welcome back to sahariya electrical. आज मैं दोस्तों आपके लिए लेके आया हूँ कूलर की किट। इसे हम दोस्तों रिवाइंडिंग करेंगे। इसका दोस्तों core size है एक इंची और दोस्तों इसका रनिंग का फर्मा जो हमने सेट किया था पैंतीस इंच पे सेट किया है। इसमें दोस्तों हम अट्ठाईस नंबर से नब्बे टर्न डाली हैं और दोस्तों इसमें डबल ट्रिपल का सेट रहेगा। इसकी पिच रहेगी चार से। और दोस्तों इसके डेटा से रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां जाके इसे देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। और दोस्तों इस किट को मैं आपको एकदम जल्दी जल्दी बाइंड करके दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों जल्दी बाइंड इसलिए करूंगा दोस्तों आज मेरे पास बहुत सारा काम है तो ये वीडियो मेरी जल्दी शूट हो जाएगी और मेरे को मेरे पर टाइम बच सकेगा, तो मैं आगे अपनी नेक्स्ट और जो वाइंडिंग है मेरी मैं कंप्लीट कर सकूँगा। क्योंकि दोस्तों यही हमारा गर्मियों का सीजन का टाइम होता है, तो उसमें दोस्तों मैं इसे थोड़ा जल्दी जल्दी आपको करके दिखा रहा हूँ। ये देख लीजिए दोस्तों, डबल राउंड के बाद दोस्तों मैंने इसे पेपर इसलिए लगा लिया ताकि कॉइल हमारा उधर से निकले नहीं। तो आप जब ट्रिपल राउंड डालते हैं तो कॉइल आपका बार बार बाहर आता रहेगा और, और आपको इस तरफ थोड़ी दिक्कत होती है डालने में, तो इस तरीके से दूसरी साइड आप पेपर फंसा लेंगे। ये देखिए, अभी देखिए ट्रिपल साइड में आपको जब आप डालेंगे ट्रिपल साइड तो आपको हल्की सी परेशानी आने वाली है, पर आप उसको भी ईजिली डाल पाएंगे सही तरीके से। आप जब कॉइल को दबाएंगे अंदर की ओर, ये देखिए आपको पेपर टाइट लगेगा जाने में, तो आप कॉइल को आगे पीछे की ओर मूव करेंगे और आपका कॉइल आसानी से डल जाएगा। ये देखिए पेपर आप निकाल लीजिए, कॉइल को अंदर की ओर प्रेस करेंगे। तीसरे राउंड में आपको डालने में परेशानी हल्की सी होगी, तो आप स्केल इस तरीके से ले लेंगे। पर आपका दोस्तों हमेशा ध्यान रखें, आप स्केल लीजिए, कुछ भी इस्तेमाल कीजिए, वो आगे से शार्प नहीं होना चाहिए। शार्प का मतलब आगे से उसमें धार नहीं होनी चाहिए, जिससे आपका कॉइल छिलेगा नहीं। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखें। और ये देखिए कॉइल आपका डल चुका है और देखिए पेपर भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। देखिए पहला कॉइल हमारा रनिंग का कंप्लीट हो चुका है। इस तरीके से दोस्तों हम बाकी कॉइल डालेंगे। और ये देखिए दो कॉइल हमने इस तरीके डाल ली है। अभी लास्ट वाला कॉइल आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको एकदम एकदम माइंड में आपके बैठ जाए किस तरीके से हमने वाइंड किया। और दोस्तों ये दो कॉइल मैंने इसलिए डाल ली है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आप इसे पूरा अंत तक देखिएगा, जिससे आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों अब जितनी वीडियो आ रही है मैं इस तरीके से इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि दोस्तों मैं जब भी एनालाइज करता हूँ वीडियो को, दोस्तों आप उस पर मिनिमम दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट ही देखते हैं। तो दोस्तों मेरी इतनी मेहनत करने का क्या फ़ायदा जब आप लोग मुझे आप मेरी वीडियो पर ध्यान ही नहीं देंगे। तो दोस्तों आप समझिए कोई भी वीडियो बनाने के लिए दोस्तों बहुत मेहनत लगती है, तो आप उसे दोस्तों पूरा देखिए अंत तक, जिससे आपको जानकारी मिलेगी। ऐसा नहीं दोस्तों उसमें मेरा फ़ायदा है, दोस्तों इसमें आपको पूरी जानकारी मिलेगी। जब आप कोई भी चीज़ अंत तक देखेंगे आपको वो बिल्कुल एकदम क्लियर समझ में आएगी। अब ये देखिए दोस्तों दूसरे राउंड में मैंने पेपर फंसा लिया है। ये चीज़ मैंने इसलिए दिखाई है आपको ताकि जब आप डबल ट्रिपल का सेट डालते हैं तो कॉइल आपका उस साइड से निकलेगा नहीं, तो आप पेपर फंसा लेंगे इस तरीके से। और ये देखिए इस तरीके से कॉइल को थोड़ा सा अंदर की ओर कर लेंगे। उसके बाद ये देखिए बिल्कुल आपका कॉइल एकदम एक्यूरेट बैठ जाएगा स्लॉट के अंदर। बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, स्केल का यूज़ करते हुए वो आगे से शार्प नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर उसमें धार होगी तो आपके कॉइल को छील देगा वो, जिससे आपका अर्थिंग की प्रॉब्लम आ जाएगी या करंट आ जाएगा। अब ये देखिए ये इस कॉइल में ग्रीन शीट नहीं गई तो आप इसमें पी वी सी डाल लेंगे, क्योंकि दोस्तों ग्रीन शीट का जो पेपर होता है वो हल्का सा सॉफ्ट होता है तो वो आगे जाके मुड़ जाता है, और पी वी सी जब आप डालेंगे तो वो आसानी से जा सकती है। अब ये देखिए आपने देखा था अभी स्केल की सहायता से मैंने अंदर की ओर कॉइल को दबाया था। तो आप इस तरीके से ये तरीका करके भी आप कॉइल को आसानी से डाल सकते हैं। ये देखिए दोस्तों इसमें मैंने स्केल का यूज़ नहीं किया क्योंकि मैंने पहले उसे दबा लिया था पेपर को। ये दोनों ट्रिक मैंने आपको इसलिए दिखाई है, जब आप डबल ट्रिपल का सेट डालेंगे तो आप इस तरीके से कॉइल को आसानी से डाल सकते हैं। ये देखिए कॉइल को मैं किस तरीके से आगे पीछे करके पेपर डाला है मैंने। ये देखिए मैंने आपको पी वी सी भी डाल के दिखा दिया और ग्रीन शीट भी। तो ये सब चीज़ें दोस्तों इसलिए दिखाई जाती हैं ताकि आपको winding एकदम आपके आसानी से माइंड में बैठ सके और आप उस चीज़ को आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले हम जॉनसन टेप लगानी शुरू कर देंगे। और जॉनसन टेप आप दोस्तों जब भी लगाते हैं मैं आपको बताता हूँ, एकदम आपका एकदम यू सही से बनना चाहिए। ये देखिए किस प्रकार से मैं लगाता चल रहा हूँ जॉनसन टेप, जिससे कि रनिंग स्टैंडिंग आपस में शॉर्ट ना हो। और ये दोस्तों पहली बार है इस video में जिसमें मैंने सिंगल टुकड़े का यूज़ किया, नहीं तो मैं हमेशा दो भाग में यूज़ करता हूँ। अब उसके बाद दोस्तों ये देख लीजिए connection अच्छी तरह समझ लेंगे आप। ये देखिए मैंने भी दोनों दो सिरे जोड़े हैं। अब ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए जिसमें मैंने स्लिप डाली है, ये दोस्तों इन दोनों कॉइलों के बीच का सिरा था, यानी कि एक कॉइल छोड़ के एक कॉइल, यानी कि आप समझ लीजिए एक कॉइल में दो वायर है मेरे और दूसरे कॉइल में भी दो वायर है। तो आपको जो मैंने पहला कॉइल है उसका पहला सिरा लेना है और जो अगला कॉइल है उसका पहला सिरा लेना है। तो आपका पहले कॉइल का एक सिरा बच जाएगा, यानी कि आपको पहले कॉइल का एक सिरा छोड़ना है, एक सिरा छोड़ के एक सिरा चलना है। इस तरीके दोस्तों रनिंग के connection हम कंप्लीट करेंगे। और जोड़ लगाने के बाद दोस्तों माचिस से जलाने के बाद इस तरीके जोड़ को अपने बंद कर लेंगे। और दोस्तों इस डेटे से आप, मैं साथ साथ इसमें दो किट बाइंड करता चल रहा हूँ। दूसरी किट मैंने अभी आपको दिखाई नहीं है छः सूत की, वो भी धागा connection मारूंगा जब आपको मैं दिखाऊंगा। तो इस डेटे से मैंने छः सूत की और एक इंची दो किट बाइंड की है। ये देखिए रनिंग के connection कंप्लीट हो चुके हैं। अब दो connection बचे हैं हमारे पे। ये देखिए जॉनसन टेप लगाने के बाद ये देखिए। उसके बाद दोस्तों जब हम सिंगल डबल ट्रिपल का हमने सेट डाला इसके अंदर रनिंग के अंदर, अब ये देखिए इसके ऊपर हमारी स्टार्टिंग चढ़ के आएगी। ये देखिए यहाँ पे जो डबल था इसके ऊपर हमारी स्टार्टिंग चढ़ के आएगी। और स्टार्टिंग में दोस्तों हमने फर्मा साइज जो लिया उनतीस इंच लिया है, तीस नंबर का यूज़ किया है। तीस नंबर से हमने इसमें डेढ़ सौ टन डाली है, सिंगल डबल राउंड रहेगा। ये देखिए इसमें भी आपको अगर पेपर डालने में दिक्कत हो रही है तो आप इसमें पीवीसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ी सी हल्की सी इसमें टाइट पड़ेगी आपको कॉइल डालनी। बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, थोड़ा सा कॉइल अगर आपको टाइट लग रहा है तो आप कॉइल को स्टेटर के ऊपर ज़्यादा रगड़ेंगे नहीं, क्योंकि दोस्तों aluminium का यूज़ कर रहे हैं या कॉपर का भी यूज़ कर रहे हैं तो कॉपर छिल जाएगा पर तार टूटेगा नहीं। कॉपर में इस चीज़ का बेनिफिट है, aluminium में आपका तार भी टूट सकता है। तो इसलिए पेपर को अच्छी तरह अंदर दबा लेंगे रनिंग के, जिससे हमारा स्टार्टिंग का कॉइल आसानी से उसके ऊपर बैठ सके। अब ये देखिए जिस प्रकार से मुझे परेशानी हो रही है, तो कॉइल को अंदर की ओर अच्छी तरह दबा लेंगे। ये देखिए, क्योंकि दोस्तों ये ग्रीन शीट का पेपर है तो ये मुड़ जाता है बार बार। ग्रीन शीट में दोस्तों यही परेशानी आती है, तो इसकी जगह हम पीवीसी भी डाल सकते हैं। अगर आपका ग्रीन शीट आराम से जा रहा है तो आप ग्रीन शीट डाल लीजिए। ये देखिए मैंने इस जगह पीवीसी डाल दिया है। जब भी दोस्तों ग्रीन शीट और पीवीसी में दोस्तों ये अंतर होता है, जब भी आपका पेपर टाइट पड़ रहा है तो आप उस जगह हमेशा पीवीसी का इस्तेमाल करेंगे। ये नहीं है कि आप उसको पेपर डालने की कोशिश करते रहेंगे बार बार, उसको आप बार बार पेपर को डालते रहेंगे तो वो आपका कॉइल भी ख़राब हो सकता है, वायर भी टूट सकता है। तो इसलिए आप इसमें पीवीसी का इस्तेमाल करेंगे और अपने काम को जल्दी से जल्दी ख़त्म करेंगे। ये देखिए दोस्तों दूसरे स्लॉट में ये हमारा पहला राउंड था और ये दूसरा राउंड है। पीस दोस्तों इसकी सेम है, चार छः, चार पे एक राउंड, छः पे दो राउंड। जो भी जानकारी चाहिए आपको दोस्तों डेटा से रिलेटेड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों कॉइल जब भी आप डालते हैं अंगूठे के साथ ऐसा दूसरे साइड से दबाते रखें और कॉइल को आगे पीछे जब आप करेंगे तो आपका पेपर आसानी से डल जाएगा। ये देखिए कॉइल हम इस तरीके से डाल रहे हैं आसानी से। और ये देखिए कॉइल को देखिए मैंने आपके सामने उसे अंदर कर लिया था, आसानी से अंदर कर लेंगे, क्योंकि जब आप कॉइल को आसानी से अंदर की ओर प्रेस कर लेंगे तो आपका जो कॉइल है वो आसानी से डल पाएगा। क्योंकि दोस्तों कॉइल को हमें स्टेटर के ऊपर नहीं रगड़ना होता, कॉइल को डालने के लिए जगह बनानी है उसके अंदर, क्योंकि आप चाहे कितना भी रगड़ लेंगे अगर जगह नहीं होगी, कॉइल को आगे पीछे करेंगे या बार बार उसे किसी स्केल का स्केल की सहायता लेंगे, जब उसके अंदर स्पेस ही नहीं होगा तो आप कैसे डालेंगे। तो सबसे ज़रूरी बात है उसका कॉइल का स्पेस बनाना। ये देखिए स्टार्टिंग का पहला कॉइल हमारा डल चुका है। इस तरीके से हम दो कॉइल डाल लेंगे और ये लास्ट का कॉइल आपको डाल के मैं इसलिए दिखाता हूँ बार बार ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके। ये देखिए ये पहला जो राउंड है ये रनिंग के ऊपर चढ़ के आता है दोस्तों। जो रनिंग का डबल था वो भी अब इसका सिंगल राउंड डालने के बाद स्टार्टिंग का ट्रिपल हो जाएगा। ये देखिए यहाँ मुझे जो ग्रीन शीट है वो पेपर डालने में दिक्कत हो रही थी तो उसमें मैं पीवीसी का इस्तेमाल कर रहा हूँ।
ये देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको सामने दिख रही होगी टेबल पे छः सूत किट रखी है, इसलिए मैंने इस तरीके से इसलिए रखा है, आपको कोर का साइज अंदाज़ा लग जाएगा। जो मेरे भाई वाइंडर है तो दोस्तों वो देखते ही बता देंगे कोर का साइज, आंखों से ही बता देंगे आपको, उनको मापने की जरूरत नहीं, क्योंकि दोस्तों उनको काम करते करते इतना एक्सपीरियंस हो जाता है। बहुत सारे वाइंडर मेरे ऐसे भाई हैं जिनके अनुभव की मैं क्या तारीफ़ करूँगा, मार्केट में जाते हैं तो लोग बाग तार को छीलते भी नहीं, खाली दूर से देख के बता देते हैं कि ये aluminium है। या कोई भी मोटर अगर बंद मोटर है उसका वेट से ही बता देंगे कि इसमें कॉपर का कॉपर की winding है या aluminium की winding है। तो दोस्तों ये सब चीज़ आपको कब आती हैं? जब आपके पास एक्सपीरियंस होता है। और वही मैंने शुरू से लेके एंड तक अभी तक अपनी वीडियो में यही चीज़ आपको समझाने की कोशिश की है कि आपको एक्सपीरियंस जब भी आएगा जब आप किसी भी वीडियो को अंत तक देखेंगे। अंत तक देखने से दोस्तों एक्सपीरियंस आप पूछेंगे कैसे आएगा, क्योंकि दोस्तों जब आप किसी भी चीज़ पे भी टाइम दे रहे हैं, समझे ना दोस्तों बात, जब आप टाइम दे रहे हैं उस चीज़ पे तो आपका टाइम वो कभी वेस्ट नहीं जाता, वो चीज़ आपके माइंड में भर जाती है। आपके दिमाग में इतनी बड़ी मेमोरी है कि वो किसी भी चीज़ में नहीं है, क्योंकि आपका दिमाग सब चीज़ को ऑब्जर्व कर सकता है। तो जब आप हर चीज़ को देखते हैं तो वो चीज़ जब आप उस चीज़ को काम करेंगे तो वो आपके सामने एक पिक्चर की तरह काम आ जाएगा। आपको उस तरीके से इस तरीके से उस कॉइल को डालना है, इस चीज़ को इस तरीके से करना है, तो आप winding प्रॉपर कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मैं आपको समझाना इस तरीके से चाहता हूँ कि आपको इतनी नॉलेज हो जाए कि आप कभी भी किसी भी चीज़ में मार ना खा पाएँ। ये नहीं कि दोस्तों winding से रिलेटेड, आप कोई भी चीज़ ले लीजिए, आप खाना बनाने की चीज़ ले लीजिए, आपको खाना बनाना पसंद है तो आप उसको देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ मुझे पाँच जनों के खाने में इतना मसाला डालना है। तो वो चीज़ कब आएगी? एक्सपीरियंस। तो ये चीज़ दोस्तों winding में है। ये देखिए दोस्तों हमारी स्टार्टिंग कंप्लीट हो चुकी है आपसे बात करते करते। और दोस्तों उसके बाद दोस्तों धागा कंप्लीट करेंगे, एक स्लॉट छोड़ के एक स्लॉट धागा मारेंगे हम। ये देखिए किस प्रकार से मैं धागा कंप्लीट कर रहा हूँ। और देखिए धागा हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसकी पिछले कर देता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। ये देख सकते हैं आप, ये दोनों एक इंची कोर में भी है और छः सूत कोर में भी है। क्योंकि दोस्तों कई भाई मेरे पूछते हैं दोस्तों सर ये डेटा एक इंची में यूज़ कर सकते हैं या ये डेटा दोस्तों छः सूत में यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इस डेटे से इसलिए दोनों डेटे साथ साथ वाइंड किए हैं जिससे कि आपको भी समझ में आ सके। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है मेरे भाई पूछते हैं सर ये डेटे से मोटर हीट हो जाएगी। सर एक बात बताइए, अगर मैं अपने एक आराम काम ख़राब करूँगा तो कस्टमर दोस्तों मुझे कोई अच्छा तो कहेंगे ना दोस्तों, गलत ही कहेंगे। तो वो जो डेटा मैं दोस्तों आपको बताता हूँ दोस्तों वो बेटा डेटा मैं खुद यूज़ करता हूँ, फिर उस वो डेटा आप तक पहुँचाता हूँ मैं। क्योंकि दोस्तों जो भी कस्टमर आते हैं वो दोस्तों नियर बाय के होते हैं, आसपास के होते हैं, तो कोई भी अगर रिप्लेसमेंट की या कुछ भी उसमें दिक्कत आती है तो कस्टमर आप पे लौट के जरूर आएगा। तो आप उस चीज़ का ध्यान रखें, जो भी डेटा होता है एकदम परफेक्ट डेटा होता है। बाकी आपको कुछ अलग चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, वो आपका हक है।
क्योंकि दोस्तों जब तक आप पूछेंगे नहीं आप सीखेंगे नहीं। स्कूल में भी दोस्तों हमारे मास्टर जी टीचर यही कहते थे हमेशा कि दोस्तों जब तक आप सवाल नहीं करेंगे तो आपको वो चीज़ समझ में नहीं आएगी। अब ये देखिए दोस्तों टोटल चार तार बचे हमारे पे, दो रनिंग के और दो स्टार्टिंग के। अब ये देखिए दोस्तों ग्रीन हम निकालते हैं दोस्तों रनिंग में, और मैं हमेशा निकालता हूँ दोस्तों, मेरे पे लीड ख़त्म हो गई थी कॉपर की, तो मैं हमेशा दोस्तों रनिंग में रेड निकालता हूँ और स्टार्टिंग में ब्लैक निकालता हूँ। तो उसमें दोस्तों ग्रीन और ब्लैक है मेरे पास। और दोस्तों हमेशा दोस्तों aluminium में इस बात का ध्यान रखें, कॉपर में इतनी दिक्कत नहीं होती है लीड के अंदर। हमेशा लीड निकालें कॉपर की, और लीड के ऊपर दोस्तों मेन होती है पी वी सी। पी वी सी भी दोस्तों अच्छी क्वालिटी की। जब आप कोई भी लीड परचेज करने जा रहे हैं, आप देखते हैं दुकान पर जाके चालीस छिहत्तर, चालीस छिहत्तर साइज़ दोस्तों फ्लेक्सिबल का होता है, कई सारे गेज आते हैं तार के, तो आप अच्छी क्वालिटी की लीड निकालें। थोड़ी आपको उसकी कॉस्ट तो महंगी पड़ेगी, लेकिन उसका बेनिफिट आपको वाइंडिंग में देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये सब चीज़ें आपको वाइंडिंग में एक बढ़िया वाइंडर बनाती है। और बढ़िया वाइंडर आप जब भी कहलाएंगे क्योंकि जब दोस्तों आपके पास सामान बढ़िया होगा, आप वाइंडिंग तो परफेक्ट कर रहे हैं, आप डेटा परफेक्ट डाल रहे हैं, आपका वायर अच्छे तरीके का नहीं है, आपका वायर की क्वालिटी हार्ड आ गई है, आपकी स्लिप लोकल क्वालिटी की है, तो ये सब चीज़ें आपकी, आपका सामान ख़राब होगा, लेकिन आपकी जो डेटा है, आपकी मेहनत दोस्तों उस चीज़ को भी बेकार कर देती है। तो इसलिए हमेशा सामान बढ़िया क्वालिटी का इस्तेमाल करें, जिससे आपको फाइनल बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। अब ये देखिए इसमें तीन नंबर की स्लिप का यूज़ कर रहा हूँ मैं हमेशा। जब भी आप connection के जोड़ लगाते हैं पतले वायर पे एक नंबर की स्लिप, लीड के ऊपर स्टार्टिंग में सबसे पहले स्टार्टिंग हो या रनिंग, जब भी लीड निकालते हैं तीन नंबर की। अगर आपकी जो लीड निकाल रहे हैं मेन अगर मोटी है तो उस पर चार नंबर की, अपने लीड के अकॉर्डिंग ही स्लिप का नंबर चूज़ करें। ये देखिए सबसे पहले दोस्तों लीड की साइड धागे को बांध लेंगे, क्योंकि जब आप धागा कंप्लीट करेंगे तो वो लीड आपकी इधर उधर भागेगी नहीं, जिससे आपको धागा मारने में कठिनाई नहीं होगी। हमेशा स्लिप को दोस्तों पकड़ते हुए एक हाथ से दबाते चलिए कॉइल को, और धागे को दूसरे हाथ से खींचेंगे तो आपको डबल बेनिफिट होता है, क्योंकि एक हाथ से तो आप कॉइल को दबा रहे हैं और दूसरे हाथ से धागे को खींच रहे हैं, तो आपको डबल दबाव मिलेगा कॉइल के ऊपर। इस तरीके दोस्तों धागे को कंप्लीट करेंगे, दोनों किटों में कंप्लीट कर लिया है मैंने धागा। ये देख लीजिए। कंप्लीट करने के बाद दोस्तों सबसे ज़रूरी काम दोस्तों पेपर दबाना होता है, क्योंकि दोस्तों अगर आप पेपर नहीं दबाएंगे तो ये जब आप मोटर फिट करेंगे तो वो रोटर आपका पेपर काट देगा, पेपर घिस जाएंगे, आपका कॉइल उससे टच हो जाएगा, तो वो वाइंडिंग आपकी ख़राब कर देगा। इसी तरीके के दोस्तों इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल पर बने रहिए। Thanks for watching my video.